Hello and welcome back to my channel. आज मैं आपको चार बहुत ही आसानी से बन जाने वाले पिलोज़ बताऊंगी। इनमें से कुछ हमने पुरानी टी शर्ट से और कुछ कतरन से बनाए हैं। इसके लिए मैंने वेलवेट का कपड़ा ले लिया है। आप चाहो तो साटन का भी ले सकते हो, वो भी बहुत अच्छा लगेगा। और इस तरह से मैंने कुशन की साइज़ के अकॉर्डिंग मैंने उसको माप कर कट कर लिया है। तो इस तरह से हम कट कर लेंगे पहले। और ये बहुत ही सिंपल मैंने मेथड यूज़ की है इसको बनाने में। देखिए इस तरह से हमें बस ऊपर का पल्ला फोल्ड कर कर हमें दोनों तरफ सिलाई करके कवर बना लेना है। तो ये देखिए ऊपर लगाने के लिए मैंने नेट फैब्रिक ले लिया है। आप किसी भी नेट फैब्रिक को यूज़ कर सकते हो। अगर आपके पास पुराना इस तरह का नेट का दुपट्टा हो तो उसे भी यूज़ कर सकते हो। तो इस तरह से मैं रख कर और तीन इक्वल साइज़ में कट कर लूँगी। तो इस तरह से देखिए मैंने तीन पट्टी कट कर कर ले ली है और मैं तीनों को इसके ऊपर जोड़ दूँगी। तो पहले हम दोनों साइड की जो ये सिलाई है, देखिए इस तरह की साइड की पट्टी जो है उसको मोड़ लेंगे। इसको मोड़ने के बाद मैं नेट का फिर उस पर पट्टी लगाऊंगी। तो ये देखिए मैंने ये मोड़ लिया है और अब हम इस पर नेट रख देंगे। देखिए इस तरह से। और नेट का कपड़ा अगर आपका कहीं पे ज़्यादा कम हो जाए तो आप प्लेट भी दे सकते हो, थोड़ा ज़्यादा हो जाए। मैंने भी कहीं कहीं पे ज़्यादा हो गया है तो प्लेट भी दे दिया है। तो इस तरह से मैं दोनों साइड सी लूँगी। और देखिए बहुत ही आसान है, बिल्कुल पाँच से दस मिनट में आपका तैयार हो जाएगा। और ये देखिए मैं इस तरह से अब अंदर का कपड़ा को फोल्ड कर दूँगी और ऊपर हमें इस तरह से रखकर दोनों तरफ सिलाई कर लेनी है। तो मैं दोनों जगह को पिन कर दूँगी और अब मैं सिलाई कर कर ले लूँगी। ये सबसे सिंपल तरीका है पिलो कवर सीने का। इसमें आपको बिल्कुल भी कोई मेहनत नहीं लगती है और पाँच से दस मिनट में आपका सिलाई होकर तैयार हो जाता है। तो देखिए आप चाहो तो चेन भी लगा सकते हो। और ये देखिए बस अब मैं दोनों तरफ सी लिया है। अब मैं इसको पलट लूँगी। तो मैंने पलट कर ले लिया है और ये देखिए हमारा पूरा तैयार हो गया है। यहाँ से हम तकिए को अंदर डाल देंगे। तो मैं पहले इसको कवर लगाकर और फिर देखिए डिज़ाइन बनाऊंगी। तो मैंने देखिए अपना पिलो को अंदर डाल दिया है। अब मैं इस तरह से देखिए बीच में बो जैसी डिज़ाइन बनाऊंगी। तो आप चाहो तो इसमें बटन भी लगा सकते हो या छोटे-छोटे डायमंड जो आते हैं प्लास्टिक के वो भी लगा सकते हो। मेरे पास देखिए इस तरह की एक माला थी तो मैंने उसे ही यूज़ कर लिया है। देखिए इस तरह से छोटे-छोटे कट कर कर मैंने ले लिए हैं और इसको मैं ग्लूगन की मदद से इस पर राउंड कर कर स्टिक कर दूँगी।
और देखिए इसको स्टिक करने के बाद अब कितना खूबसूरत हमारा ये कुशन लग रहा है। मैंने बिल्कुल इसी तरह से दो और छोटे कुशन भी बना लिए थे। तो इस तरह मैंने तीन कुशन का सेट बना लिया था। और अब मैं पूरे में सब में लगा दूँगी। और देखिए कितनी आसानी से हमारा ये कुशन कवर बनकर तैयार हो गया है। तो इसको बनाने के लिए मैंने मेरे एक पूरा पहले जो कर्टन सिया था, उसमें से जो बचा कपड़ा था उसको ले लिया है। देखिए ये मैंने बहुत पहले अपना कर्टन सिया था। तो इसमें से मेरे साइड पर लंबी लंबी पट्टी बच गई थी। इस तरह का जब हम पर्दा सीते हैं तो साइड पे थोड़ी कपड़ा बच जाता है सीधा सीधा स्ट्रिप जैसा। तो देखिए मेरा इस तरह का बच गया था। तो मैंने इसी को यूज़ कर लिया है पिलो बनाने में। तो पहले तो हम क्या करेंगे, उसमें से एक सर्कल कट कर कर साइड से ले लेंगे। तो मैंने छः इंच का सर्कल कट कर कर ले लिया है और इसको हम फोल्ड कर कर इस पर कट लगा लेंगे। देखिए इस तरह से फोल्ड कर लेना है और दोनों तरफ़ कट लगा लेना है। इससे हमारा सर्कल चार इक्वल पार्ट में डिवाइड हो जाएगा, देखिए। और अब हमें लंबी एक पट्टी ले लेना है। मेरी पर्दा में से जो बची थी मैंने उसी को ले लिया है। अगर आपके पास इस तरह की ना हो तो आप इस तरह से लंबा कट कर कर भी ले सकते हो। पट्टी की चौड़ाई चार से पाँच इंच ले सकते हो और लंबाई मैंने फोर्टी थ्री इंच ले ली है। आप इससे थोड़ा कम या ज़्यादा भी ले सकते हो। और बीच में देखिए इस तरह का अगर जोड़ भी आता है फिर भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। चिपटी लगने के बाद बिल्कुल पता नहीं चलता है कि ये इसमें जोड़ भी है। तो मैंने देखिए इसी तरह से ले लिया है और मैंने इसको चार फोल्ड कर लिया है। अब मैं इसको कट लगा लूँगी दोनों तरफ़। इससे क्या होगा, हमारा ये पट्टी भी चार पार्ट में डिवाइड हो जाएगा। तो देखिए ये मेरा पूरा चार पार्ट में तीन बीच में कट आ गए हैं और चार पार्ट में बिल्कुल डिवाइड हो चुका है। अब हम दोनों साइड के एंड को लेकर सिलाई कर लेंगे। देखिए इस तरह से हमें ले लेना है और पहले हमें इसको सी लेना है। तो मैं मशीन की मदद से सी लूँगी और मशीन की सिलाई देखिए मैंने कर ली है। अब हमें जिस जहाँ पर सिलाई किया है उस जगह को देखिए ये सर्कल वाले कपड़े पर रखकर और पिन अप कर देना है।
और इसी तरह से हमें लाइन वाइज चारों कट को जो जोड़ लेना है। इस तरह से देखिए, कट को लेकर और इसके ऊपर रखकर हमें पिन लगा लेना है। इससे क्या होगा, हमारा कपड़ा बड़ा या छोटा होने का डर नहीं रहेगा, एग्जैक्ट इस पर सेट हो जाएगा और बीच में चिपटी भी बिल्कुल सेम साइज़ की आएगी। तो इस तरह से आप पहले कर लें तो आपको सीने में बहुत आसानी हो जाएगी। तो देखिए मैंने चारों सेट कर कर पिन लगा लिया है। अब हम इस पर देखिए बीच में इस तरह से ऊपर वाले कपड़े में चिपटी दे देंगे। देखिए इस तरह से छोटी छोटी और ये चार से पाँच चिपटी आएगी एक इस जगह पे और इसी तरह से हम पूरे राउंड में कर लेंगे। तो अब मैं इसको मशीन पर सिलाई कर लूँगी। बस इस तरह से हमें चिपटी देते जाना है और राउंड घुमाते जाना है। बहुत ही आसान है और बस इस तरह से देखिए आसानी से करते जाना है। और मेरे चैनल पे मैं इसी तरह के वेस्ट मटेरियल के रीयूज़ के आइडियाज़ बताती रहती हूँ। मैंने पुराने कपड़े का रीयूज़ का भी बहुत सारा DIY रखा है। लिंक आपको कुछ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगी और कुछ की आपको स्क्रीन पर भी दिखाई दे रही होगी और वीडियो के आखिर में भी आपको लिंक मिल जाएगी कुछ वीडियोस की। तो आप चाहो तो जाकर चेक कर सकते हो। और देखिए इस तरह से हम पूरा राउंड घुमाकर सी लेंगे। और देखिए ये हमारा पूरा तैयार हो गया है। अब मैं इसको देखिए इस तरह से कर कर बॉर्डर पर थोड़ा छोड़कर सिलाई जिस जगह हमने किया उसे थोड़ा पीछे रखकर और पूरे में सर्कल कर कर सिलाई चला लेंगे। और ये देखिए मैंने पूरा सिलाई लगा कर ले लिया है। अब बिल्कुल इसी तरह से एक और पल्ला हमें तैयार कर लेना है। ये जिस तरह से नीचे वाला किया है, इस तरह से देखिए ऊपर वाला भी हमें कर लेना है। और दोनों को लेकर देखिए इस तरह से रख कर और चारों तरफ सिलाई करना है। सिर्फ थोड़ा तीन से चार इंच खुला रखेंगे जिससे हम रुई उसके अंदर डाल सकें। तो देखिए इस तरह से मैं चारों तरफ से सिलाई लगा कर ले लूँगी। और देखिए इस तरह से बहुत ही आसानी से हमारा पिलो बनकर तैयार हो जाएगा। और ये देखिए मेरा सिलाई होकर तैयार हो गया है। और अब मैं इसमें रुई भरूंगी। तो आप रुई इसमें वॉशेबल यूज़ करिए। इससे क्या होगा कि कभी हमारा पिलो गंदा भी होता है तो हम इसको डायरेक्ट वॉशिंग मशीन में या ऐसे भी धो सकते हैं। इस इस तरह की रुई हम बच्चों के सॉफ्ट टॉयज़ जो आते हैं, टेडी बेयर्स, उसमें यूज़ होती है। तो इस तरह की रुई आपको मार्केट में भी बहुत आसानी से मिल जाएगी। देखिए इस तरह की वॉशेबल रुई होती है। मैंने भी मेरे पास पहले का जो था रुई उसी को यूज़ किया है। और इस तरह की रुई यूज़ करने से हम आसानी से वॉश भी कर सकते हैं। तो ये मैं इसको देखिए छोटे छोटे टुकड़े कर कर अंदर डाल दूँगी। तो इसी तरह से इसको अच्छी तरह से हमें फील कर लेना है और फील कर कर फिर इसका हम मुंह को भी सिलाई कर लेंगे।
और ये देखिए मैंने पूरा फिल कर लिया है। अब मैं इसके ऊपर सिलाई करूँगी। यहाँ पर देखिए इस तरह से कपड़े को अंदर रखकर और हमें सिलाई कर लेना है। इसको आप हाथ से भी सिलाई कर सकते हो या फिर मशीन से भी कर सकते हो। मैंने इसे मशीन से सिलाई कर लिया है और देखिए इसके साथ मैंने चारों तरफ बॉर्डर भी बना ली है। पूरे पिलो पे राउंड सिलाई घुमा ली है, जिससे जॉइंट्स भी नहीं पता चल रहा है और ये हमारा पाइपिंग जैसा बॉर्डर भी बन गया है। तो ये देखिए हमारा पिलो बिल्कुल बनकर तैयार हो गया है और देखिए इस तरह के मैंने चार बना लिए हैं और कितने खूबसूरत ये लग रहे हैं। आप चाहो तो इस तरह से चेयर पर भी रख सकते हो या सोफ़ा पर भी डेकोरेट कर सकते हो।
तो ये मैंने एक पुरानी टी शर्ट ले ली है और उसको आयरन करके एकदम सीधा कर लिया है। अब मैं इसको हार्ट शेप का बनाऊंगी पिलो, तो मैं पहले एक कागज़ लेकर उसको हार्ट शेप में कट कर लूँगी ताकि अच्छी तरह से हमारा कट पाए। और इसको मैं टी शर्ट के ऊपर रख कर और कट कर कर ले लूँगी। बहुत ही आसान है पिलो बनाना। इस तरह से आपको सिलाई करने की भी ज़रूरत नहीं रहती है, सिर्फ कट करके और हमें गांठ बनाकर ये पिलो बन जाता है। तो आप ध्यान से एक बार वीडियो देख लीजिए पूरा। और ये देखिए मैंने कट कर कर ले लिया है और अब हम इसको चारों तरफ से कट लगाएंगे। तो देखिए पहले तो मैंने पिन लगा दिया है ताकि मेरा कपड़ा हिले नहीं। और डेढ़ से दो इंच का हमें कट लगाना है क्योंकि हर एक कट को हमें दो गांठ बनाना रहती है। तो देखिए इस तरह से थोड़ा डीप हमें कट लगाना है, डेढ़ दो इंच का, तो कम से कम डेढ़ इंच का लगाए आप। तो इस तरह से देखिए लाइन वाइज राउंड हो तो हमें थोड़ा राउंड के हिसाब से सीधा सीधा कट लगाना है। देखिए इस तरह से राउंड को भी घुमाते हुए कट लगा लेना है और चारों तरफ कट लगाकर मैंने ले लिया है। अब देखिए दो ऊपर और नीचे वाले कपड़े को पकड़कर देखिए इस तरह से दो गांठ बना लेनी है और बस इसी तरह से हम कंटिन्यूअसली गांठ बनाते जाएंगे और इसमें हमें सिलाई करने की भी ज़रूरत नहीं रहेगी और हमारा पिलो बनकर तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए बस इसी तरह से हमें दो दो गांठ सारे में बांधना है। अगर कहीं पे आपका एक आध छूट जाए या ज़्यादा हो जाए तो आप दो पट्टी को एक साथ लेकर भी बना सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। और देखिए इस तरह से मैं पूरे में कर लिया है मैंने और थोड़ा सा इधर खुला छोड़ा है। इसमें से आप अपना रुई रखना हो तो आप रुई भी रख सकते हो, वॉशेबल रुई भी यूज़ कर सकते हो। और अगर आप कतरन इस तरह से रखना चाहते हो तो छोटे छोटे टुकड़े कर कर कपड़े के पुराने आपके जो ख़राब कपड़े हो उसको इस तरह से छोटे छोटे कट कर कर उससे भी फिल कर सकते हो।
तो ये देखिए मैं छोटे छोटे कतरन करके ले लूँगी और इसी से मैं अपनी इस वाले pillow को फिल कर दूँगी। तो बहुत ही आसान है देखिए। और ये देखिए मैंने पूरा फिल कर लिया है और अब मैं जो बचा हुआ भाग है उसको भी दो दो गांठ बनाकर पूरा अच्छे से कवर कर लूँगी। और ये देखिए मेरा पूरा हो गया है। और देखिए कितनी जल्दी और कितना खूबसूरत हमारा pillow बनकर तैयार हो गया है। आप चाहो तो इसको इसी तरह से यूज़ कर सकते हो। और मैंने इसमें थोड़ा और अच्छा लुक आने के लिए इसमें बीच में मैंने हार्ट शेप का देखिए इस तरह से बना लिया है पेंसिल से। और इसके ऊपर मैं गम लगा दूँगी। आप फैब्रिक ग्लू भी यूज़ कर सकते हो या फेविकॉल से भी अच्छा स्टिक हो जाता है। तो किसी भी white glue या फैब्रिक ग्लू या फेविकॉल किसी का भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो ये देखिए मैंने इस तरह का डायमंड येलो कलर का ले लिया है और इसको मैं लाइन वाइज पूरे हार्ट पर स्टिक कर लूँगी। ये स्टेप बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहो तो इसको स्किप भी कर सकते हो। और इस तरह से देखिए मैं पूरे में स्टिक कर लूँगी और ये देखिए अब हमारा स्टिक होकर कितना खूबसूरत लग रहा है। इसी तरह से आप बहुत ही आसानी से अपना pillow कवर बना सकते हो। और ये हमारा एक तैयार हो गया है। और दूसरा अगर आपको किसी पुराने pillow पे डायरेक्ट कवर लगाना हो तो उसका तरीका मैं बता दूँगी। तो उसके लिए आप देखिए वो अपने कवर के अकॉर्डिंग साइज़ का कट करके ले लीजिए और पूरे में गांठ बना दीजिए। सिर्फ एक साइड इस तरह का खुला रखिए और फिर उसमें अपना जो पुराना pillow हो उसको डाल दीजिए और उसके बाद साइड से देखिए जो बचा है वहाँ पर गांठ बना लीजिए। तो ये भी बहुत आसान तरीका है और आप चाहें तो जिस भी शेप का बना सकते हैं अपने पुराने टी शर्ट को यूज़ कर कर। देखिए कितना, ये भी कितना खूबसूरत हमारा लग रहा है। तो इस तरह से देखिए मैंने दोनों pillow बना लिया है और दोनों ही देखने में कितने खूबसूरत लग रहे हैं। ये देखिए ये भी हमारा बनकर तैयार हो गया है। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें और घंटी को दबा दें ताकि मेरे नए वीडियो की नोटिफिकेशन।